Hello friends, Bhojan Potli में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Republic Day special तिरंगा पुलाव। इसके लिए मैंने तीन कप बॉइल्ड राइस लिए हैं। उसके अलावा एक कप tomato puree, एक कप पालक की प्यूरी, थोड़ी सी गाजर कटी हुई और थोड़े से मटर लिए हैं। अब मैंने एक पैन में एक टेबल स्पून घी गरम किया, उसमें थोड़ा सा साबुत खड़ा मसाला डाला और जीरा डाल के उसमें टमाटर डाल लिया। अब उसमें नमक, हल्की सी हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल के उसको ऑयल रिलीज़ होने तक भून लिया। बीच में इसमें गाजर डाल के उसको भी थोड़ा सौटे कर लिया। अब इसमें मैंने एक कप बॉइल्ड किए हुए राइस मिक्स किए और उसे अच्छे से हल्के हाथों से मिला दिया है। ये हमारे सेफ्रॉन कलर के राइस तैयार हैं। अब मैंने फिर से उसी पैन में एक टेबलस्पून घी गरम किया, थोड़ा सा साबुत खड़ा मसाला डाला। उसके बाद उसमें एक प्याज मैंने लंबे काट के रखे हुए थे, जिसको हल्का सा सौटे कर लिया। अब इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़े से काली मिर्च पाउडर डाल के, बीच में काजू भी डाल के मैंने उन्हें भी हल्का रोस्ट कर लिया है। डाल के इसमें एक कप बॉइल्ड राइस डाल के उनको हल्के हाथों से अच्छे से मिला लिया। ये हमारा वाइट कलर के राइस, नॉर्मल जीरा राइस तैयार हो गए हैं। अब मैंने फिर से उसी पैन में एक टेबल स्पून घी मेल्ट किया और उसमें बचा हुआ साबुत खड़ा मसाला डाल के उसके अंदर जीरा डाला और उसके बाद जो हमने पालक की प्यूरी बनाई थी वो डाल दी है और उसको भी वही ऑयल रिलीज़ होने तक भून लिया। इसमें बिल्कुल हल्की सी हल्दी, नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिया। अगर आपको लाल मिर्च नहीं डालनी तो आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद इसमें बॉईल किए हुए मटर हैं जो हमने मिला दिए हैं। पालक हमारा भुन गया है। अब इसमें बचा हुआ एक कप राइस मिक्स कर दिया और उसको हल्के हाथों से मिला लिया है। फ्रेंड्स, हमारे तीनों कलर के राइस तैयार हो गए हैं, सेफ्रॉन, वाइट एंड ग्रीन। अब हम इन्हें सेट करेंगे। इसके लिए मैंने एक प्लेट में सबसे ऊपर लेयर में सेफ्रॉन राइस, सेकेंड लेयर में jeera rice, plain white rice, third layer में ग्रीन राइस सेट कर दिए हैं। बीच में बड़ी इलायची सेट की है, आप लौंग या काली मिर्च भी सेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, तैयार हैं आपके ट्राई कलर तिरंगा पुलाव। बनाइए और अपनी राय हमें ज़रूर बताइए। इसके इंग्रेडिएंट्स आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। Thank you.